Hello dosto, JyotiIndianRasoi में आपका स्वागत है। आज हम आपको बताएंगे कि मटर के झोर कैसे बनाते हैं सर्दियों वाला। मटर का झोर बनाने के लिए सबसे पहले हम फ्रेश मटर ले लेंगे और दो से तीन प्याज काट लेंगे और एक बड़े टमाटर काट लेंगे। मटर का झोर बनाने के लिए सबसे पहले हम कढ़ाई को गरम कर लेंगे और इसमें थोड़ा सा सरसों का तेल डाल देंगे। तेल गरम हो जाने के बाद थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल देंगे क्योंकि छींटे पड़े नहीं। उसके बाद हम प्याज डाल देंगे और एक से दो मिनट तक हम उसको भून लेंगे। अब हम प्याज को दो मिनट भून लिए हैं दोस्तों। अब इसमें थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल देंगे, आधा चम्मच, और स्वाद के अनुसार इसमें नमक डाल देंगे। अब एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। अब हम फिर से एक मिनट तक हम प्याज को भून लेंगे जिससे कि लहसुन अच्छे से पक जाए। अब हम इसमें कटा हुआ टमाटर डाल देंगे और फिर से एक मिनट तक हम भून लेंगे टमाटर को। अब हम इसमें मटर डाल देंगे और मटर को अच्छे से हम पका लेंगे पाँच से सात मिनट तक। हम मटर को बीच-बीच में चलाते रहेंगे दोस्तों, क्योंकि मटर नीचे चिपके नहीं। अब मटर हमारा अच्छे से पक चुका। अब हम गैस को बंद कर देंगे। अब हम मटर को पीस लेंगे दोस्तों। मिक्सी जार में हम तीन हिस्सा मटर निकालेंगे और एक हिस्सा मटर रखने देंगे और अच्छे से हम पीस लेंगे। अगर आप गरम-गरम मटर को पीस रहे हैं तो इसमें आइस क्यूब डाल के पीस सकते हैं। अब हमारा मटर पिसा गया है दोस्तों। अब हम इसी में मटर के पेस्ट डाल देंगे और मीडियम फ्लेम पर हम धीरे-धीरे पाँच मिनट तक भून लेंगे। मटर को हम पाँच मिनट भून लिए हैं दोस्तों। अब इसमें एक चम्मच हम लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे और अच्छे से हम मिला लेंगे और उसके बाद हम पानी डाल देंगे। ज़्यादा भी पानी नहीं डालेंगे दोस्तों, न ज़्यादा गाढ़ा करेंगे न ज़्यादा पतला करेंगे।
अब हम इसमें आधा चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे और आधा चम्मच जीरा गोल के पाउडर डालेंगे और आधा छोटा चम्मच हम गरम मसाला डालेंगे और अच्छे से हम मिला लेंगे। अब हम ढककर दो मिनट तक खदकने देंगे। दो मिनट हो चुका है दोस्तों, अब हम चेक कर लेंगे। बहुत ही बढ़िया झोर बनकर तैयार हो गया। देखिए, न ज़्यादा गाढ़ा है, न ज़्यादा पतला। और सर्दियों वाला झोर बहुत ही बढ़िया लगता है गरम गरम खाने में चावल के साथ। अब इसमें कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। अब हमारा झोर बनकर तैयार हो चुका। अब हम गैस को बंद कर देंगे। अब हम झोर में तड़का लगाएँगे। तड़का लगाने के लिए हमने पैन को गरम कर लिए। अब इसमें एक चम्मच देसी घी डाल देंगे। उसके बाद हम जीरा डाल देंगे। अब दो सूखा मिर्च डाल देंगे। और तेज़ पत्ता को हम सेक कर डालेंगे, जिससे कि फ्लेवर बहुत ही बढ़िया लगता है दाल का में। अब इसमें थोड़ा सा हींग डाल देंगे। अब हम ढककर तड़का लगा देंगे। अब हमारा झोर से बहुत ही बढ़िया खुशबू आ रहा है दोस्तों, देखिए। झोर बनकर तैयार हो चुका है। हमारा रेसिपी अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों और फैमिली में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। Thank you for watching.